Technical educational hub YouTube channel में आपका स्वागत है। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को भी दबा दें। यदि वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर करें। छत्तीसगढ़ में ग्राम पंचायत में वार्ड होते हैं और वार्ड से हम पंच को चुने रहते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि हमारे पंच का वेतन कितना है। आप भी कोई ना कोई वार्ड के मतदाता होंगे और आपने भी पंच का चुनाव किया होगा, लेकिन ये नहीं जानते होंगे कि पंच को हर माह वेतन कितना मिलता है, वो भी छत्तीसगढ़ शासन द्वारा। ये सच है कि छत्तीसगढ़ शासन द्वारा हर माह पंच को वेतन मिलता है और पंचों द्वारा वेतन बढ़ाने का भी मांग किया जा चुका है, अर्थात मानदेय राशि को बढ़ाकर पाँच हज़ार रुपया किया जाना चाहिए, ऐसा मांग किया गया था, जिसे छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा नहीं माना गया है। लेकिन जो पुरानी वेतन है अर्थात मानदेय राशि, उसे पंचों को दी जाती है और पंच को कितना मानदेय राशि हर माह दी जाती है, ये जानकारी इस वीडियो में जानते हैं। गांव के पंच को छत्तीसगढ़ शासन द्वारा हर माह वेतन दिया जाता है, जिसे केंद्र राज्य सरकार द्वारा मानदेय राशि कहते हैं। पंच को छत्तीसगढ़ शासन द्वारा सीधे हर माह मानदेय राशि पंचायत के माध्यम से दी जाती है। इसमें जाने तो पंच का वेतन हर माह दो सौ रुपया होता है, अर्थात पंच को प्रति माह दो सौ रुपया मानदेय राशि दी जाती है। यदि जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें।